Savannah, I'm coming home, Savannah. We'll never be alone, Savannah. The beauty.
तो हेलो भाई लोग, कैसे हो? मैं हूं एसके और आप लोग देख रहे हो SS graphics YouTube channel. So guys, आज की वीडियो में मैं आप लोग को ये वाली Colour Grading सिखाने वाला हूँ। जैसा कि आप लोग ने प्रीव्यू पे देखा और जैसा कि आपकी स्क्रीन पे चल रहा है, ऐसा ही हम लोग Colour Grading करने वाले हैं। जैसा कि Flame R F F, Colonel और Jonny gaming ने किया था अपनी वीडियो में, वैसा ही आज हम लोग करने वाले हैं। और सुबह मैंने वीडियो डाली थी और वीडियो में सिंपली पूछा था कि आप लोग को चाहिए कि नहीं tutorial, तो बहुत सारे कमेंट, तकरीबन आधे घंटे में 50 से ऊपर कमेंट आ गए थे कि जल्दी से Colour Grading का tutorial लाओ। इसलिए मैं Colour Grading का tutorial जो है जल्दी से डाल रहा हूँ और उसी दिन मैं वीडियो बना रहा हूँ। जिस दिन मैंने वीडियो अपलोड की थी उसी दिन ये वीडियो आज आ रही है, मतलब शाम को ही वीडियो डाल दे रहा हूँ मैं। सुबह वो वाली वीडियो डालती और शाम को ये वाली वीडियो डाल रही है। और अगर आपको कोई और भी tutorial चाहिए तो सिंपली कमेंट में बता देना। और ऐप जो यूज़ करने वाले हम लोग काइनमास्टर नहीं यूज़ करेंगे, क्योंकि काइनमास्टर में जो क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं आती है और जो इफेक्ट्स चाहिए वो हम लोग काइनमास्टर में नहीं मिलने वाले। तो उसके लिए सिंपली हम लोग यूज़ करने वाले Alight Motion application. Alight Motion app का लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अभी मैंने न्यू Alight Motion का लिंक दिया है, आप लोग एक बार चेक कर लेना कि आपके डिवाइस में वर्क करता है कि नहीं करता है। और अगर आपसे मेरी लिंक ओपन नहीं होती तो how to open my links वाली वीडियो देख लेना। How to open my links वाली वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से सिंपली आप लोग जाके वीडियो को देख लेना, फिर आपसे मेरी लिंक ओपन हो जाएगी। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो गाइस, सबसे पहले आप लोग को Alight Motion application को ओपन कर लेना है। अगर आप लोग को प्रीसेट चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में मैंने प्रीसेट का लिंक दे दिया, Alight Motion preset. आपको सिंपली लिंक पे जो है टच कर देना है और उसके बाद मेरी लिंक को जो है ओपन कैसे करते हैं वो वाली वीडियो से ओपन कर लेना। फिर आपको डायरेक्ट रीडायरेक्ट कर देंगे Alight Motion पे। आप लोग डायरेक्ट रीडायरेक्ट हो जाओगे Alight Motion पे। Alight Motion पे रीडायरेक्ट होने के बाद आपका कुछ ऐसा एक प्रोजेक्ट इंपोर्ट हो जाएगा, ऐसा वाला कुछ छोटा सा ही होगा, उसमें लेंथ छोटी होगी। और इसके बाद आपको करना क्या है, सिंपली कॉपी इफेक्ट्स करने और आपकी वीडियो में जाके पेस्ट कर देना है। ये तो प्रीसेट वालों के लिए था। और जिसके मोबाइल में प्रीसेट इंपोर्ट नहीं होता, मोबाइल सपोर्ट नहीं करता किसी किसी का, तो उनके लिए क्या करना है, तो आपको प्लस पे क्लिक करना है, एक प्रोजेक्ट क्रिएट कर देना है। और इसके बाद आप लोग को सिंपली आपका जो गेम प्ले उसको ऐड कर देना है यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे ये वाला गेम प्ले ऐड कर रहा हूँ। तो गाइस, क्लिप इंपोर्ट कर लेने के बाद सबसे पहले आप लोगों को करना क्या है, इफेक्ट्स पे क्लिक करना है, ऐड इफेक्ट्स करने, फिर कलर एंड लाइट पे जाना है। कलर एंड लाइट पे जाने के बाद आपको जाना है स्पॉट कलर पे, फिर स्टैंडर्ड सेटिंग ले लेनी है। और जो कलर है इसका आप लोग को सिलेक्ट कर लेना है रेड। और रेड सिलेक्ट करने के बाद आपको करना क्या है, थ्रेशोल्ड को लेना है और थ्रेशोल्ड को जो है फुल कर देना है two hundred percent. Two hundred percent करने के बाद आपको फेदर को जो है फेदर को ज़ीरो कर देना है। फिर जो सैचुरेशन है उसको वैसा का वैसा ही रहने देना है। और ये जो चोक वाला ऑप्शन है इसको 2.00 कर देना है।
यहाँ पे देखो मैं टू पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो कर दे रहा हूँ और यहाँ पे मैंने कर दिया two point one point nine six हो गया और यहाँ पे परफेक्ट एकदम टू पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो कर देना है। उसके बाद ऐड इफेक्ट्स पे जाना है। ऐड इफेक्ट्स पे जाने के बाद कलर एंड लाइट पे जाके ब्राइटनेस एंड कॉन्ट्रास्ट को लेके आना है और ब्राइटनेस और कॉन्ट्रास्ट को करना है क्या, ब्राइटनेस माइनस सेवन, कॉन्ट्रास्ट को कर देना है प्लस सेवन। और इसके बाद आप लोग को जाना है ऐड इफेक्ट्स फिर से करने, फिर आपको करना क्या है, फिर से जाना है कलर एंड लाइट वाले ऑप्शन पे, फिर जाना है आप लोग को हाईलाइट्स एंड शेडोज़ पे। हाईलाइट एंड शेडोज़ पे जाने के बाद आप लोग को करना क्या है, सिंपली हाईलाइट को जो है वैसा का वैसा ही रहने देना है और शेडोज़ को जो है करना है थोड़ा सा माइनस एटी, अराउंड एटी। और यहाँ पे मेरा सेवेंटी एट हो गया, मैं इसको एटी कर देता हूँ। अगर आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो मैं लास्ट में आपको सारे इफेक्ट खोल खोल के दिखा दूंगा। और इसके बाद आपको फिर से जाना है कलर एंड लाइट पे। कलर एंड लाइट पे जाने के बाद आप लोग को ला लेना है सैचुरेशन एंड वाइब्रेंस। फिर इसके बाद आपको करना क्या है, सैचुरेशन को जो है अराउंड थोड़ा सा ही बढ़ाना है, फिफ्टी परसेंट जितना। और इतना बढ़ाने के बाद आपको करना क्या है, सिंपली यहाँ पे ऐड इफेक्ट्स करने। फिर इसके बाद आप लोग को जाना है मैट मास्क एंड की पे। मैट मास्क एंड की वाले ऑप्शन पे आपको विग्नेट वाला ऑप्शन मिलेगा। विग्नेट वाले ऑप्शन पे आपको जाना है और इसका जो साइज़ इसको जो डिक्रीज़ करके इतना कर देना है कुछ। और राउंडनेस को जो पूरा डिक्रीज़ कर दो। और राउंडनेस डिक्रीज़ करने के बाद जो फेदर है इसको जो है फेदर को आप लोग को जो है पूरा फुल कर देना है। यहाँ से इस साइड करना है आपको, इस साइड स्लाइड करना है। फिर जो स्ट्रेंथ है इसको जो है आप लोग को जो है बढ़ाना है, जिससे कि आपकी वीडियो जो है ब्लैक हो जाएगी। जो आपका विग्नेट का कलर है वो ब्लैक हो जाएगा, देखो ऐसा कुछ। और टिंट भी जो है बढ़ाओगे तो और ब्लैक हो जाएगा। जितना आपको ब्लैकेस्ट चाहिए उतना रख लेना, मेरे को इतना ही ब्लैक चाहिए। और इसके बाद ये जो इफेक्ट है हमारा रेडी हो चुका है। और मैंने जो Colonel वाला जो एडिटिंग था वो आप लोग को नहीं सिखाया, ये तो फ्लेम आर एफ एफ की स्टार्टिंग की वीडियो थी, लेकिन उसके बाद जो इफेक्ट थे वो थोड़े से अलग थे, तो मैं वो भी सिखा देता हूँ। इसको करना है कि आपको एक्सपोर्ट करना है, वीडियो पे जाना है, वीडियो पे क्लिक करके क्वालिटी सिलेक्ट करनी है और इसके बाद कोडे को वैसे रहने देना है और यहाँ पे फुल कर देना है। और जो बीट रेट होगा वो आधा होगा, उसको फुल करके एक्सपोर्ट पे क्लिक कर देना है, एक्सपोर्ट हो जाएगा। मेरे पास ऑलरेडी एक्सपोर्टेड है इसलिए मैं नहीं कर रहा हूँ। इसके बाद आप लोग को बैक आ जाना है। एक्सपोर्ट हो जाने के बाद आपको सेव एंड शेयर का ऑप्शन पूछेगा, सेव कर देना, तो ये आपकी गैलरी में सेव होने वाला है। इसके बाद आपको फिर से प्लस पे क्लिक करना है, प्रोजेक्ट क्रिएट करना है, क्रिएट प्रोजेक्ट पे क्लिक करके फिर इसके बाद आप लोग को इमेज एंड वीडियो पे जाना है। इमेज एंड वीडियो पे जाने के बाद आप लोग को जो है एक गेम प्ले इंपोर्ट कर लेना है सिंपली। तो मैंने यहाँ पे ये वाला गेम प्ले इंपोर्ट कर लिया। फिर गाइस गेम प्ले इंपोर्ट होने के बाद आपको करना है क्या, ब्लैक बार्स हटाने सिंपली। तो यहाँ पे simply move and transform video पे क्लिक करो, मूव एंड ट्रांसफॉर्म, फिर यहाँ पे थर्ड वाला आइकन, पिक्सल्स जो इंक्रीज़ कर दो। और पिक्सल्स इंक्रीज़ करने के बाद यहाँ पे जो आपका जब तक ब्लैक वाला हट नहीं जाता है तब तक आपको करना है। और ब्लैक वाला हट जाने के बाद आपको करना है कि सिंपली वही सारे इफेक्ट्स जो है आपको कर देने हैं यहाँ पे पेस्ट सिंपली ला के। सबसे पहले हम लोग उस वीडियो में जाएंगे और इस वीडियो के जितने भी इफेक्ट्स हैं हम लोग सबको जो उठा लेंगे यहाँ से और यहाँ से कॉपी इफेक्ट्स कर लेंगे। और मैंने दोनों जो है दोनों प्रीसेट का लिंक दे दिया है, तो दोनों प्रीसेट जो आपको अच्छा लगे वो यूज़ कर लेना। पेस्ट इफेक्ट कर दिया और इसके बाद यहाँ पे जो बहुत ही ज़्यादा काला हो गया, तो यहाँ पे विग्नेट को जो हम लोग डिलीट कर देंगे और यहाँ पे ब्राइटनेस एंड कॉन्ट्रास्ट में जाके थोड़ा सा कॉन्ट्रास्ट इंक्रीज़ करेंगे, थोड़ा सा ब्राइटनेस जो है कम कर देंगे। और यहाँ पे जो है ये Colour Grading हमारा जो है कंप्लीट हो ही गया है जस्ट। और यहाँ पे जो है हमारा देख लो Colour Grading जो है काफ़ी हद तक कंप्लीट हो गया। और इसको करना है कि आपको सिंपली जाना है यहाँ पे सैचुरेशन एंड वाइब्रेंस पे, हम लोग सैचुरेशन वाइब्रेंस को आपको डिलीट नहीं करना है, सॉरी, आपको यहाँ पे जाना है स्पॉट कलर पे जाना है, फिर चौक को जो है थोड़ा सा और माइनस कर देना है, यानी कि कुछ इतना अराउंड, जिससे कि आपका देखो ये वाले घर पे भी आने लग गया है थोड़ा सा कलर। और इसके बाद आपको करना क्या, देखो ये जो आपका वीडियो है जो रेडी हो चुका है। इसके बाद आप लोग को अगर शेक इफेक्ट का tutorial चाहिए तो आप लोग सिंपली मेरे को कमेंट में बता देना। आज की वीडियो में इतना ही, इसको एक्सपोर्ट कर लेना जैसे कि पिछले वाले वीडियो की तरह बताया था। और दोनों प्रीसेट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, तो आप लोग दोनों में से कोई भी प्रीसेट यूज़ कर सकते हो। और जो Colonel यूज़ करते हैं सिंपली यही सेटिंग्स है Colonel की भी। और उसमें करना है कि आप लोग को सिंपली ऐड इफेक्ट्स पे जाना है, कलर एंड लाइट पे जाना है। और इसके बाद आप लोग को क्या करना है, कलर एंड लाइट पे आपको मिलेगा कलर टेम्परेचर, स्टैंडर्ड सेटिंग लेनी है कलर टेम्परेचर की। फिर इसको थोड़ा सा ब्लू टाइप कर देना है और यहाँ पे हो चुका है हमारा Colonel जैसा Colour Grading. और थोड़ा सा इसका जो ब्राइटनेस आप लोग को माइनस सेवन कर देना है और कॉन्ट्रास्ट तो और कम कर देना है इतना टेन जितना। और ऐसे ही कुछ एडजस्टमेंट कर देना जिससे आपका जो हो जाएगा। और हाईलाइट्स एंड शेडोज़ में जाके आप लोगों को इतना ही रहने देना है, सब कुछ ऐसे ही रहने देना है। तो ये हो गया आपका Colonel वाला। और यहाँ पे एक स्नोफॉल वाला इफेक्ट आता है, तो स्नोफॉल वाला इफेक्ट सिंपली आपको जो है मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। अगर आप चाहते हो डाउनलोड करना तो कर सकते हो डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड, अदरवाइज़ कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको डाउनलोड करना है तो आप करो, अदरवाइज़ मत करो। अभी जो है मेरे को मिल ही नहीं रहा है, स्नोफॉल वाला इफेक्ट मिल गया। तो सिंपली मैं यहाँ पे इसको लाऊंगा और यहाँ पे इसको जाके मैं ब्लेंडिंग में जाके लाइटन में जाके लीनियर टच कर दूंगा। लीनियर टच करने के बाद यहाँ पे जो हमारा स्नोफॉल इफेक्ट भी आ चुका है। तो इसके बाद आपको एक्सपोर्ट कर देना है। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को ऑल पे ज़रूर से सेट करना और कमेंट में बता देना कि आप लोग को शेक इफेक्ट का tutorial चाहिए कि नहीं। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।